तो पीटा 4.6 exercise आज हम कम्प्लीट कर लेंगे तो 4.6 exercise में क्योश्य नंबर क्योश्य नंबर जो 8 है वो क्या है वो देखेगा क्योश्य नंबर 8 The sum of two numbers is 79,365 If one number is 56,256 Then find the other number देखो दो पहले में बता सुक्यूँ Same question उपर हम कर चुकी है दो नंबरों का जोड जो है दो नंबरों का जोड जो है वो कितना है 89,365 तो 89,365 में एक नंबर दो नंबरों का जोड माल इसे दो फ्रेंड के चीजे जो है दो फ्रेंड के पैसे है वो पैसे हैं आपके तीन सो पैसे इसमें से एक फ्रेंड के पैसे तो मुझे पता चल गया कितनी है बच्चों ये वाले लेकिन दूसरे फ्रेंड ने कितनी इसमें मिलाए हमें नहीं पता एक फ्रेंड ने तो इस जो पैला फ्रेंड है इसमें अपनी पैसे जो है वो इसमें कितने मिलादी माल लीजिए कोई पार्टी चल रही पार्टी कर रहे हैं दो फ्रेंड मिलके पार्टी कर रहे हैं तो पार्टी में उन्होंने इतना खर्चा कर दिया 79,365 खर्चा उसने किया है तो पहले वाले फ्रेंड ने फो पहले जो सामान आया था ना उसका इतने रुपए उसने दे दिये पहले फ्रेंड ने चिक है अब जो खर्चा इसने इसमें लगा है टोटल उसमें से यह उपए तो उसने पहले फ्रेंड ने दे दिये लेकिन दूसरे फ्रेंड ने कितने मिलाई यह पता लगाना है तो दूसरे फ्रेंड ने कितने मिलाई तो हम कैसे पता लगाईगे पर टोटल में इसे पहले वाले फ्रेंड के निकाल देंगे तभी तो दूसरे फ्रेंड के आएंगे पैसे then same question आपका sum of two numbers sum of two numbers one number is five other number minus the next तो बिटा आप fifteen में से six गया nine five में से five गया zero अब यहां से क्या बचत्री में से two गया one nine में से six गया three seven में से five गया question nine इने certain year the population of a town was एक town जो है उसकी population कितनी है 78,950 after three year the population was तीन साल बाद उस जो town है उसकी population कितनी हो गई 89,997 find the increase the population during three years देखो जब एक साल यहां पे पहले survey हुआ था तो इनकी population कितनी थी लेकिन तीन साल बाद यहां पे शर्वे हुआ after three year तीन साल बाद जब survey हुआ तो इनकी population हो गई यह वाली ठीक है अब पहले तो इनकी population जो लोग थे वो इतने लोग थे 38,000 कुछ लोग थे लेकिन जब तीन साल बाद यहां पे 89,000 लोग हो गई तो कितने बच्चे हैं कितने बच्चे बूढ़ें कितने बुजर कुछ भी लगा लेजे कितने आदमी यहां पे बढ़ गई कितने जादा हो गई कैसे पता लगा हो गई माल लिजी पहले आपके घर में कल तक तो 4 ली मेंबर थे लेकिन आपके घर में कोई occasion है या फिर permanently कोई रहने आ गया तो आपके घर में 3 साल बाद आपके घर में 6 मेंबर हो गई 3 साल बाद पहले आपके घर में 4 ली मेंबर थे अब six member हो गए तो बेटा ये बताओ आपके घर में तीन साल बाद कितने member भड़ गए तो कितने भड़ गए क्या करेंगे माइनस कराएंगे कितने member और extra हो गए आपके घर में तीन साल पहले चार थे लेकिन बाद में किसी की शादी हो गई या कोई बच्चा हो गया तो कितने मेंबर हो गई यहां पे छे मेंबर हो गई आपकी धर मेंबर हैं मामी पापा भाई हैं रैट उसके बाद तीन साल बाद आपकी भाई की हो गई साधी साथी होने के बाद यहां पे उसके बच्चे भी हो गए कितने मेंबर हो गए यह तो आपने यह आपके मामी पापा भाई बावी उसका बच्चा है कुछ भी लगा लेजी छे मेंबर हो गए पहले चार मेंबर थे लेकिन आप आपके घर में कितने मेंबर हो गई? 6 मेंबर हो गई तो 3 साल बाद आपके घर में कितने मेंबर भढ़ गई? तो पिटा 2 मेंबर भढ़ गई क्यों हो? क्योंकि माइनस किया है ठीक है? तो same question है आपको Population Population of a town कितने Population आपके? After 3 year population Find Increased Population Increased का मतलब हो गई कि कितने बक्चे ये बूठे कितने लोग इसमें बढ़ गई हैं Increased Population Minus करना है 7, 2, 0, 1, 1 ये Population बढ़ गई है Question number 10 है Two cars start from कस्मीर इंदर सेम डारेक्शन दो कार चल रही है कस्मीर से सेम डारेक्शन में माल इसे ही कस्मीर है यहां से दो कार चली है सेम सेम चल रही है One car went ये पहली car है जिसकी distance कितने है 7,872 km and other 6,989 km हमें देखना है कि find the difference of distance between them दोनों कर माल इसे कस्मीर से चली है यही से और इन दोनों को कहां पहुँच रहे है इनको आपके घर पहुँच रहे है माल इसे यहां आपका घर है तो इस यह जो car है ना यह माल इसे घूम के आगए तो इसने कवर किये कितने किलोमेटर 7,882 लेकिन यह car बिल्कुल सीधी आई इसने कवर किये 6,989 अब घर आके दोनों car खड़ी हुई और उने देखा कि आप कितने किलोमेटर घूम के आए हैं तो इसने बताया बहिए मैं तो 7,882 किलोमेटर में घर पहुचा हूँ इसने बताया बहिए मैं 6,989 में घर पहुच गया तो इन दोनों के किलोमेटर में कितना डिस्टेंस है इन दोनों के किलोमेटर में कितना डिस्टेंस है जबकि दोनों एक साथ चली थी और एक साथ ही घर पहुँची है मतलब एक ही पॉइंट से चली है और एक ही पॉइंट पे घर पहुँची है तो इन दोनों के किलोविटर में कितना डिफरेंस से कैसे पता लगाएंगी जादा में से कम घटा तो पता चल जाएगा ठीक है? वन कार डिस्टेंस वन कार कवार डिस्टेंस इतने कवार किये? 7,800 बहेंतर किलो मेटर शेकिंड कार कवार डिस्टेंस 6,989 किलो मेटर फाइंड डिस्टेंस इफ्रेंस फाइंड इफ्रेंस इस एक्वार टू माइनस करना है यहां पर कितने बचले? 3 8 नौ 8 चीक है? तो यह किलो मेटरेंस ने कवर किये हैं एक्सरसाइज आपकी खतम हो चुकी है एक्सरसाइज 4.6 कम्प्लीट इन फियर नौ कम्प्लीट कर लेने हैं बिटाइज एक्सरसाइज 4.6 को ठीक है? तो अर पिली इतना ही रखेगी क्युंक थे थूभते दोंसे थीन CARE एक्सरसे आपकी तो यह किया है एक्सराइज एक्सराइज निए एक वार्फे पिलीट कर दोच्थे जए हैं